निम्न सारणी में 24 अनुपात 40 के समतुल्य अनुपात दिए गए हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। तो इस सारणी में हमें 24 अनुपात 40 के समतुल्य अनुपात दिए गए हैं। यहाँ पर है हमारे पास अंश और यहाँ पर है हमारे पास हर, और एक अंश और हर हमें पूरी तरीके से दिया गया है जो है 24 अनुपात 40। हमें यहाँ पर रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो चलो एक एक करके देखते हैं। अब यहाँ पर अंश है 24 और यहाँ पर अंश हो चुका है 12, यानी कि 24 का आधा। तो सीधी सी बात है कि यहाँ पर जो हर है वो भी आधा हो जाएगा। तो 40 का आधा यानी कि ये हो जाएगा 20। तो क्योंकि अंश आधा हुआ तो हमने हर को भी आधा कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि 12 अनुपात 20 समतुल्य अनुपात है 24 अनुपात 40 के। चलो इसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हमारा अंश है 12 और यहाँ पर अंश है 3, यानी कि 4 गुना कम हो चुका है। तो अंश 4 गुना कम हुआ है तो हर को भी हम 4 गुना कम कर देंगे। तो यहाँ हर है 20, 20 को 4 से विभाजित करेंगे तो हमें हर मिलेगा 5। तो यानी कि 12 अनुपात 20 समतुल्य है 3 अनुपात 5 के। चलो यहाँ इस आखिरी अनुपात पे आ जाते हैं। तो यहाँ पर अगर तुम देखो तो यहाँ पर इसकी तुलना इससे करते हैं। यहाँ पर हर है 40 और यहाँ पर हर है 80, यानी कि हर यहाँ पे 2 गुना हो चुका है। तो अंश को भी हम 2 गुना कर देंगे। तो 24 का 2 गुना ये हो जाएगा 48। तो 24 अनुपात 40 समतुल्य है 48 अनुपात 80 के। चलो एक और प्रश्न करते हैं। तो ये रहा हमारा अगला प्रश्न। निम्न सारणी में 27 अनुपात 75 के समतुल्य अनुपात दिए गए हैं। तो यहाँ इस सारणी में हमें 27 अनुपात 75 के समतुल्य अनुपात दिए गए हैं। यहाँ पर है हमारे पास अंश और यहाँ पर है हमारे पास हर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर निम्न सारणी में 18 अनुपात 55 के समतुल्य अनुपात दिए गए हैं। तो यहाँ पर हमें 18 अनुपात 55 के समतुल्य अनुपात दिए गए हैं। यहाँ पर है हमारे पास अंश और यहाँ पर है हमारे पास हर। ये भी ठीक है। हमारा सवाल है कौन सा भिन्न बड़ा है, 27 अनुपात 75 या 18 अनुपात 55? हम्म, यहाँ पर हमारे पास दो भिन्न हैं जिनकी हमें तुलना करनी है कि कौन सा भिन्न बड़ा है कौन सा छोटा। लेकिन यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इन दोनों ही भिन्नों में अंश भी अलग-अलग है और हर भी अलग-अलग हैं। तो अगर इन दोनों भिन्नों के हमें ऐसे समतुल्य अनुपात मिल जाएं जिनमें अंश बराबर हो या हर बराबर हो, तो हम इनकी तुलना कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं। तो ये वाली सारणी और ये वाली सारणी में क्या कोई ऐसा अंक है जो अंश में या हर में समान है, जो अंश अंश में या हर हर में समान है? तो अगर मैं देखूं, हाँ ये रहा 54 यहां पर है अंश में और 54 यहां पर भी है अंश में। तो यहां पर हमें अनुपात दिया गया है चौवन अनुपात डेढ़ सौ और यहाँ पर हमें अनुपात दिया गया है चौवन अनुपात एक सौ पैंसठ। तो हम चौवन बटा डेढ़ सौ और चौवन बटा एक सौ पैंसठ की तुलना कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो अंश है वो समान है। तो अगर दो भिन्नों के अंश समान हो तो जिसका हर बड़ा होता है वो भिन्न छोटा होता है। तो यहाँ पर हर है एक सौ पैंसठ, जो ये वाले हर डेढ़ सौ से बड़ा है। तो क्योंकि इस भिन्न का हर बड़ा है तो ये भिन्न छोटा होगा, यानी कि चौवन बटा एक सौ पैंसठ छोटा है चौवन बटा डेढ़ सौ से। यानी कि सीधी सी बात है कि अठारह बटा पचपन छोटा होगा सत्ताईस बटा पिचहत्तर से, यानी कि सत्ताईस बटा पिचहत्तर बड़ा है अठारह बटा पचपन से। तो हमारा सवाल था कि कौन सा भिन्न बड़ा है, सत्ताईस बटा पिचहत्तर या अठारह बटा पचपन। तो हमने पता किया कि यहां पर सत्ताईस बटा पिचहत्तर बड़ा है अठारह बटा पचपन से।